Hey guys, welcome to my channel the engineering buddy. So आज की video में मैं आप सभी को डॉक्यूमेंट लिस्ट बताने वाला हूँ कि Engineering Admission में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, फुल डिटेल में हम बात करेंगे। उससे पहले जैसे कि आप सभी को पता है कि MHTCET का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स को अच्छे परसेंटाइल मिले होंगे एंड बहुत को लो परसेंटाइल मिले होंगे। सो लो परसेंटाइल वाले स्टूडेंट्स के लिए एक मैं सजेशन देना चाहता हूँ और एडवाइस समझ लो कि प्लीज़ आप ब्रांच में कॉम्प्रोमाइज़ मत करना, होगा तो कॉलेज में कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना, बट ब्रांच में गलती से भी मत कॉम्प्रोमाइज़ करना। सो ऑब्वियसली जैसे कि अभी आप सभी का cap round admission process start होने वाली है, सो उसमें क्या प्रोसेस रहता है, कौन-कौन से स्टेप्स रहते हैं, उसके video अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल पे आ गए हैं एंड वो video मैं आई बटन में लिंक डाल दूंगा, उधर से जाकर आप देख लेना। एंड I know आप सभी लोग काफ़ी रिसर्च कर रहे होंगे कॉलेजेस के बारे में कि मुझे मेरे परसेंटाइल के हिसाब से कौन सा कॉलेज मिलेगा। जैसे कि अगर आप पुणे में हो या फिर मुंबई में या फिर नासिक, अमरावती, सो आप सब बहुत परेशान होंगे कि मुझे जितना परसेंटाइल मिला है उसका टॉप कॉलेजेस मेरे को कैसे पता करूँ। तो मैं आपको बता दूं कि ये सारे टॉपिक्स का video मेरे चैनल पे अवेलेबल है। अगर आप मुंबई में रहते हो एंड अगर आपको जैसे समझ लो 80 अबव परसेंटाइल मिला है तो 80 अबव के परसेंटाइल में जो टॉप कॉलेजेस होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। सो, ये सारे टाइप के video मेरे चैनल पे अवेलेबल है। सो, इस video के डिस्क्रिप्शन में वो video का लिंक मिल जाएगा, उधर से जाके आप चेकआउट कर लेना। एंड ऑल्सो लो परसेंटाइल वाले के लिए भी जो टॉप कॉलेज होते हैं उनका भी video मैंने बनाया है, सो वो भी मैं video के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो जाकर देख लेना। सो, अब आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। So document list for engineering admission plus scholarship. इस, इस video के लास्ट में आपको एक स्कॉलरशिप के बारे में बताने वाला हूँ जो आपका फीस लाइक पूरा 50% ऑफ कर देगा पूरा फर्स्ट से फोर्थ ईयर तक। सो video को लास्ट तक जरूर देखना, काफ़ी Important video होने वाला है ये। एंड बहुत कम स्टूडेंट्स को ये पता रहता है एडमिशन से पहले, एंड एडमिशन होने के बाद फिर काफ़ी लेट हो जाता है एंड वो कुछ नहीं कर पाते हैं। सो ये बात अगर आपको एडमिशन से पहले पता रहा तो इसका आप बेनिफिट आराम से उठा सकते हो। सो फर्स्ट डॉक्यूमेंट है इनकम सर्टिफिकेट। सो देखो, अगर आप ओपन कैटेगरी या कोई भी कैटेगरी के हो, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस या सी एस एस टी, जो भी कैटेगरी के हो, इनकम सर्टिफिकेट आपको बना लेना है, क्योंकि ये सारे स्टूडेंट्स के लिए बेनिफिट्स है स्कॉलरशिप के लिए। एंड ये डॉक्यूमेंट जो भी मैं बताऊंगा ये एडमिशन से पहले आपको रेडी करने हैं, वरना एडमिशन के बाद लेट हो जाता है, फिर आपका एडमिशन कैंसिल भी हो जाएगा। सो, इसीलिए जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं होगा सो जल्द से जल्द बनाना स्टार्ट कर देना। सो इनकम सर्टिफिकेट के लिए आपको आधार कार्ड, राशन कार्ड, बैंक का passbook and IT return file आपके पास होना चाहिए एंड आपका इनकम सर्टिफिकेट आराम से बन जाएगा। एंड मैं video के लास्ट में बताऊंगा कि आप ये सब कहाँ से बना सकते हो, सो video को लास्ट तक देखना। नेक्स्ट है डोमिसाइल। सो ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट हम इसलिए बत-, बनाते हैं कि ये हमारा प्रूफ रहता है कि हम Maharashtra से बिलोंग करते हैं।
एंड नेक्स्ट है हमारा एसएससी का मार्कशीट, एंड फिर है एचएससी का मार्कशीट, फिर कॉलेज का लिविंग सर्टिफिकेट, MHTCET का रिजल्ट एंड जेई का रिजल्ट का PDF, Aadhaar card and college जो भी आपने कैप राउंड में जो फॉर्म फिल किया है एंड जो, जो कॉलेज आपको अलॉट हो गया है तो उसका लेटर जो होता है PDF वो आपको लगेगा, एंड जो सीट एक्सेप्टेंस लेटर होता है वो भी आपको लगेगा। तो ये जो नाइन डॉक्यूमेंट्स जो मैंने बताए ये मीन्स ओपन कैटेगरी के लिए एंड जितने बाकी जो कैटेगरी है उनके लिए भी है कॉमन ये डॉक्यूमेंट्स। एंड अभी जो मैं बताने वाला हूँ एस सी सी एस तो वो प्लस रहेगा, मीन्स ये नाइन डॉक्यूमेंट्स कंपलसरी रहेगा एंड प्लस दूसरा डॉक्यूमेंट्स रहेगा। सो, अभी बात करते हैं कि रिजर्वेशन जो स्टूडेंट्स होते हैं जैसे ओबीसी कैटेगरी के, ईडब्ल्यूएस के या एससी और एसटी के। सो, पहले बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी स्टूडेंट्स के। तो जैसे कि जो मैंने नॉन नाइन डॉक्यूमेंट्स बताए वो plus caste certificate, caste validity certificate and non creamy layer certificate. So ये नॉन क्रीमी लेयर जो सर्टिफिकेट होता है वो सिर्फ OBC, VJNT and SBC वाले स्टूडेंट्स के लिए होता है। एंड अभी बात करते हैं ईडब्ल्यूएस के लिए, तो ईडब्ल्यूएस के लिए सिर्फ ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट चाहिए रहता है। And SC and ST students के लिए caste certificate and caste validity का certificate, and SC and ST के स्टूडेंट्स के लिए नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो, अब टिप्स की बात करता हूँ जो एडमिशन से पहले आप सभी को पता होनी चाहिए, जो मुझे पता नहीं थे एंड ऑब्वियसली बाद में पता चला, लेट पता चला था। सो, मैं नहीं चाहता कि आप, आपके साथ भी ऐसा हो। सो, एडमिशन से पहले देखो कौन कौन सी चीज़ आपको रेडी कर लेने हैं। आपको अपना, अगर आपका बैंक अकाउंट नहीं होगा सो जाकर बैंक अकाउंट खोल लेना है अच्छे से बैंक में, जो लाइक अच्छे बैंक होते हैं जैसे एस बी आई, मीन्स जो बड़े नाम के बैंक है, आपको पता ही होगा कि कौन सा बैंक कितना बेटर है। एंड फिर राशन कार्ड, ये जो राशन कार्ड है सबसे इम्पोर्टेंट है। अगर आपको इनकम सर्टिफिकेट बनाने हैं या फिर स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करने हैं, राशन कार्ड कंपलसरी चाहिए रहता है। एंड जो आपका आधार कार्ड रहेगा ना, एंड जो आपने बैंक अकाउंट ओपन किया है, आधार कार्ड में वो बैंक अकाउंट लिंक होना चाहिए, वरना बहुत प्रॉब्लम होंगे आपको जब आप स्कॉलरशिप अप्लाई करोगे। Okay, and obviously passport size photo अभी रख लेना बनाकर, बीस पच्चीस रख लेना, बहुत काम आते हैं। एंड if आप ड्रॉपर हो तो गैप सर्टिफिकेट बनवा लेना। एंड मैं आपको पहले ये बताया था कि ये जो डॉक्यूमेंट्स, अगर इसमें ये डॉक्यूमेंट में से अगर आपके पास कुछ नहीं होगा तो कहाँ से बना सकते हो। तो देखो तहसीलदार ऑफिस है आपके नियर बाय, कोई भी तहसीलदार ऑफिस जो होगा उधर जाके आप ये चीज़ आराम से कर सकते हो। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप आराम से तहसीलदार ऑफिस में बना सकते हो। एंड जो मैं बोल रहा था स्कॉलरशिप के बारे में, सो देखो महा स्कॉलरशिप का नाम है MAHADBT SCHOLARSHIP। एंड ये स्कॉलरशिप लाइक ऐसा नहीं कि आपको कुछ एग्ज़ाम देने पड़ेंगे या समथिंग, कुछ नहीं। ये स्कॉलरशिप अगर आपका इनकम एट लाख से नीचे है सो आप ये स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो। एंड सपोज समझो आपके कॉलेज का फीस है वन ईयर का वन लाख रुपीज़, सो आपका डायरेक्ट हो जाता है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ डिस्काउंट हो गया, मीन्स आपको सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ पे करना रहेगा कॉलेज में। आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ बचा सकते हो ये स्कॉलरशिप अप्लाई करके। एंड ये स्कॉलरशिप के बारे में इस video में मैं फुल डिटेल नहीं बता पाऊंगा क्योंकि video लंबा हो जाएगा। सो इसलिए मैंने एक video बना चुका हूं आप सभी के लिए पूरे डिटेल में ये स्कॉलरशिप के बारे में, कैसे अप्लाई करते हैं, क्या होता है। सो ये video का link मैं आई बटन में दे दूंगा या फिर video के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, जाकर देख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। लाइक आप लोग के लिए MAHADBT SCHOLARSHIP बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी इंजीनियरिंग स्टूडेंट से जाकर पूछ लेना, वो सारे स्टूडेंट्स हंड्रेड में से 95 स्टूडेंट्स MAHADBT SCHOLARSHIP अप्लाई करते हैं एंड उस चीज़ का बेनिफिट उठाते हैं। सो, ये थे हमारे tips. So thank you for watching. So I hope आपको video पसंद आई होगी। Video पसंद है तो video को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना। अगर आप चैनल पे नए हो सो ऑब्वियसली आपको पता नहीं होगा कि ये चैनल आपके लिए क्या-क्या बेनिफिट्स दे सकता है। सो मैं आपको बता दूं कि ये चैनल आपको पूरा फोर्थ ईयर इंजीनियरिंग तक आपके काम आने वाला है, बहुत यूज़ आने वाला है। पूरा स्कॉलरशिप से लेके पूरा सेमेस्टर, एग्जाम, प्लेसमेंट, पूरा गाइडेंस ये चैनल पे आपको मिल जाएगा। सो ये चैनल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि video आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड कुछ भी डाउट होगा एडमिशन रिलेटेड या कोई भी आपको सजेशन चाहिए, जो भी आपको हेल्प चाहिए, सो कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। So thank you for watching and stay safe.